मुझे चिकन पसंद है तो इसलिए ममा ने आज चिकन बनाए है और चिकन के भी बहुत टेस्टी बनते हैं तो आईए मैंने सोचा क्यों ना आप लोगों के साथ भी यह रेस्पी शेयर की जाए तो लेट्स केट टूंडी तर किचिन तो गाइस अब हम आचके हैं किचिन के अंदर और अब ममा आप लोगों से रेस्पी शेयर करेंगी तो आपने ममा इसके अंदर क्या क्या डाला है अच्छा यहाँ मैंने लिया है चिकन का एक किलो कीमा जिसमें मैंने दो अनियन चॉप करके डाली है और दो हरी मिर्चें डाली वन टी स्पून और उसके बाद मैंने Zira mortar डाला है बन टी स्पून और सॉल्ट डाला है हस्भाज़एगा अपने टेस्ट के मताबिक डालें आप और टू टेबल स्पून मैंने धनिया पॉडर के डाले हैं इसमें और इसमें मैंने एड किया है 2 TSP खश्खष का पेस्ट उसके इलावा मैंने 4 TSP बुनवे चनों का पॉर्डर जिस अच्छा टेस्ट आता है बहुत लोग बेसन भी डालते पॉर्डर लेकिन मैं जो हैं बुनवे चनों का पॉर्डर अब मैंने यह सारी चीजें इसमें बाद इसमें चौपर में एक दफ़ा डालके दुबारा से इसमें सारी चीजें मिक्स कर ली हैं ताके अच्छे से ये सारी चीजें इसमें मिक्स हो जाएं अब इसमें मैंने वन टीस्पून गरम मसाला पॉडर भी डाला है तो इसकी ऐसी फाइन सी लुक आ जाएगी अब हम इ मैंने हाफ कर लिये हैं तो हमारे तक्रीबन आठ है ना को नर्गे सी कोफते बन जाएंगे फिर मैंने अपने हाथों को हळका सा ओईल से ग्रीस किया है फिर उसके ऊपर मैंने इसको कवर कर लिया है एक्स के ऊपर कीमे को तो यह कोफते हमारे रेडी हैं अब हम इनको ओयल में फ्राय करेंगे अब हम इन कोफतों को दोनों सैट से अच्छे से लाइट गूल्डन ब्राउन कर लेंगे और फ्राय करके इनको बहार निकाल लेंगे अब इसी ओइल में हम अपनी ग्रेवी तेयार करेंगे यहा मैंने उसी ओओं में जिसमें हमने कोफते फ्राय करेंगे वन कप अन्यइन का पेस्ट ऐना डावा ओक अन्यइन का पेस्ट डालने के बाद अब हम इसकी अच्छी से ख Crush Nay करेंगे फिर आप हम इसमें डालेंगे वन टेबिल स्पून जिंजर गर्लिक कप पेस्ट पेस्ट को भी हम थोड़ा सा भून लेंगे और उसके बाद हम वन कप टोमैटो पेस्ट भी डालेंगे इसके अंदर पिर हम इन सब मसाले की अच्छे से भुनाई करके अब हम इसमें डालेंगे असारे स्पइसे स्पैसिस है मैं लिया सब 2onents धनिया पॉर्डर के और हाफ टीस्पून जो है हलती का है और वन टीस्पून है लाल-कुल्टीवी मिर्च और वनटी स्पून है आलप पासे रही मिर्च और नमक जो है वो हस्वेसाह का यह सब मसाले इसमें एट कर देंगे और अब हम थोड़ी सी देर मसाले को पकने के लिए छोड़ देंगे तो अब हम इसको कवर कर देते हैं 15 से 20 मिनट्स के लिए आफर 15 मिनट्स अब हम इसमें वन कप योगर्ट का एट कर देंगे का देखिए दालने के बाद हम मसाले की अच्छे सब भुनाई करेंगे और फिर आब हम इसमें खुffentlich कर देंगे केदें के और हम इसको कवर करके रख देंगे आदे खंटे के लिए बस लास्ट में अब मैंने इस पे गरम मसाला हरे मिर्चे और हरा दनिया ये सारे चीज़ें डाल दी थी और इसको कवर करके रख दिया था तो हमारे इनर्गे से कोफ़ते रेडी हो गए थे और टेस्ट में तो बहुत ही मज़ेतार है ये नर्गे सी कोफ़ते हैं इस इस मा फेवरिट और बस खाना खाने के बात पर हम निकले ते भार थोई से आउटिं करें करें प्लीज मेरी वीडियो को लाइक करें शेयर करें और सब्सक्राइब करें अब मैं आपको मिलती है अपन आप कर दे देजिए तू यम्मी रूब प्लीज रूब पर्स हर लाइक करें तू टिए कर दो और सबते हैं आपके आपके अब्सक्राइब कर दो भरेद्स इसम्मीजिस ए।